Hi everyone, this is ShankarPratapSingh and you are watching S P S Astrology on YouTube channel. दोस्तों, मेरे प्यारों, मेरे दुलारों, मेरे यारों, आज मैं आपको बताऊंगा राहु के गोचर के बारे में। राहु का गोचर तेईस सितंबर दो हज़ार बीस को होने जा रहा है Taurus साइन में। अब Taurus साइन में अगर राहु आएगा तो मौज मस्ती स्टार्ट हो जाएगी आप लोग। Taurus साइन रिप्रेजेंट करता है लग्जरियस आइटम को, फैशन को, फैशन इंडस्ट्री को, फिल्म्स को, फूड को, वाइन्स को, और जितने भी लग्जरियस फूड जो होते हैं, जो हम महंगे महंगे रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं, और जो हम महंगे महंगे जो कपड़े पहनते हैं, जो महंगी महंगी चीजें हम खरीदते हैं, जिसको खरीदने के बाद हमें लगता है कि भाई अब तो कुछ मिल गया है और अब तो हमारी वैल्यू बन गई है, तो वो है आपका Taurus साइन। Taurus साइन में राहु आ रहा है। अब Taurus साइन में राहु आएगा तो राहु क्या है? राहु आपकी ख्वाहिश, आपकी उम्मीद, आपकी डिजायर, आपका ऑब्सेशन, जो चीज आप पाना चाहते हो, करना चाहते हो, हासिल करना चाहते हो, वो राहु है। तो राहु का जो गोचर हो रहा है तेईस सितंबर को Taurus साइन में, और ये गोचर अठारह मंथ्स के लिए वहां पर रहने वाला है। तो Taurus साइन में जब राहु आएगा तो ये जो वीडियो है ये उन खास लोगों के लिए है जो लोग Taurus से जुड़े हुए हैं। Taurus का संबंध है फैशन से, Taurus का संबंध है फिल्म से, Taurus का संबंध है फूड आइटम से। Taurus रिप्रेजेंट करता है लग्जरियस आइटम को, जैसे महंगे महंगे कपड़े हो गए, ब्रांडेड कपड़े हो गए, और जो भी हम महंगा खाना खाते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं, और जिससे हमारी अपनी एक वैल्यू बनती है, उसका संबंध Taurus से है। तो जो भी लोग इस काम से जुड़े हुए हैं, यानी फिल्म लाइन से, फैशन लाइन से, मॉडलिंग से, या रेस्टोरेंट के काम से, और जो लोग छोटी मोटी टेलीफिल्म बना रहे हैं, आजकल मैं देख रहा हूं कि लॉकडाउन के चक्कर में लोग बाग बेचारे जो हमारे कलाकार लोग हैं, आर्टिस्ट लोग हैं, वो घर में बैठ के वीडियो बना रहे हैं, तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम आने वाला है। सितंबर के बाद ऐसा वक्त आएगा जहां पर आप अपनी फिल्मों के थ्रू, अपने टैलेंट के थ्रू, अपनी आर्ट के थ्रू बहुत पैसे कमाने वाले हैं। और अठारह मंथ तक ये टाइम रहेगा। अठारह मंथ तक आप लोग बहुत पैसे कमाने वाले हैं, because Rahu taurus में आ रहा है, और राहु कहीं ना कहीं Taurus में अगर होगा तो राहु को यहां पर खेलने का मौका मिलेगा। राहु चीजों को अचीव करेगा और बहुत अच्छे तरीके से अचीव करेगा। सो मेरे कलाकार भाइयों, अब तैयार हो जाइए आने वाले टाइम के लिए, क्योंकि अब आपके टैलेंट को सराहा जाएगा, पसंद किया जाएगा, पहचाना जाएगा। तो अगर आप किसी आर्ट से, किसी कला से अगर जुड़े हुए हैं तो अपनी कला के अंदर, अपनी आर्ट के अंदर जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी आप दिखाना चाहते हैं, जो भी आप रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, उसका समय आने वाला है और आपको इस चीज़ के लिए अभी से तैयार होना पड़ेगा। आपको इस चीज़ के लिए अभी से तैयार होना पड़ेगा, क्योंकि आगे आने वाला जो टाइम है आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। तो मेरी सलाह है आप लोगों को, अगर आप किसी आर्ट से, किसी कला से, किसी टैलेंट से जुड़े हुए हैं तो अपनी कला को, अपनी आर्ट को और ज़्यादा पॉलिश करें, और ज़्यादा मेहनत करें, और ज़्यादा क्रिएटिव बने। Then okay guys, take care and goodbye.